नमस्कार, आप देख रहे हैं सन्मार्ग लाइव और मैं हूं मनोज नारायण सिंह। बाहुबली अनंत सिंह की मुश्किलें दिनों दिन बढ़ती जा रही है। रविवार की रात और सोमवार की सुबह, मतलब कि महज दो रोज़ पहले अनंत सिंह का एक वीडियो जारी हुआ था जिसमें उन्होंने कहा था कि चार रोज़ के बाद संभवतः वो सरेंडर कर जाएंगे। सरेंडर करने के पहले उन्होंने कहा था कि सरेंडर करने के पहले मीडिया सबको बुलाएंगे, अपने सरकारी आवास पर आएंगे, मीडिया सबके सामने अपना बयान देंगे, बयान देकर के वो सरेंडर करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जिस तरह से पुलिस अपना काम कर रही है, अनंत सिंह के बयान पर उनके जो वीडियो जो जारी हुआ है उस पर विश्वास नहीं करके कानूनी प्रक्रिया को अंजाम दे रही है पुलिस, उसी तरह अनंत कुमार अनंत सिंह भी अपनी कानूनी प्रक्रिया से सेफ्टी के लिए काम कर रहे हैं। बाढ़ जुडिशरी कोर्ट में एडीजे फोर शैलेंद्र कुमार पांडा के कोर्ट में उन्होंने एंटीसिपेटरी बेल मूव किया था। जो भोला सिंह मर्डर केस में जो ऑडियो वायरल हुआ था उसी मामले में उन्होंने एंटीसिपेटरी बेल मूव किया था, जिसमें उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी गई है। तो एक तरह से अनंत सिंह को यह बहुत बड़ा झटका लगा। हालांकि अनंत सिंह ने कहा था कि पुलिस जो भी कार्रवाई कर रही है वो सब षड्यंत्र के के तहत कर रही है, साजिश के तहत कर रही है, उन्हें कोर्ट पर भरोसा है। लेकिन जिस तरह से कानूनी प्रक्रिया में जो अनंत सिंह फंसते जा रहे हैं और जो कानूनी प्रक्रिया है, आज उनको एक बहुत बड़ा झटका लगा है कि बाढ़ सिविल कोर्ट में उनका एंटीसिपेटरी बेल कैंसिल हो गया है, जमानत याचिका खारिज हो गया है। अब इस मामले के लिए उनको हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना होगा, उसमें समय लग सकता है। अब देखना ये होगा कि उनका चार दिन का समय में वो सरेंडर करते हैं या फिर कोर्ट से एंटीसिपेटरी बेल लेकर के पाक साफ साबित करते हैं। अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल अनंत सिंह की जमानत याचिका खारिज हो गई है, अग्रिम जमानत याचिका खारिज हो गई है। अब वक्त बताएगा कि अनंत सिंह को कितना न्याय मिल पाता है या फिर पुलिस की जो दबिश है वो कितना कारगर होती है। बाढ़ से सहयोगी अनिल और धीरज कुमार के साथ मनोज नारायण सिंह, सन्मार्ग लाइव पटना। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो सन्मार्ग लाइव को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराते रहें।